नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं acharya jagendra mishra। आज हम बात करेंगे आज के Kanya Rashifal की। उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 12 सितंबर 2020 शनिवार का दिन है। अश्विनी मास कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि है। नक्षत्र है आद्रा और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के उनतालीस मिनट से लेकर बारह बज के उनतीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्य उदय होगा सुबह छह बजकर अठारह मिनट पर और चंद्रमा मिथुन राशि में गोचर कर रहे हैं। आज का अशुभ समय होगा दोपहर दो बजकर दस मिनट से लेकर तीन बजकर उनसठ मिनट तक। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। कन्या राशि वालों, जब भी आपको किसी कार्य की शुरुआत करना है तो आपको अभिजीत मुहूर्त में करना चाहिए, अत्यंत शुभ फलदायी होता है। अब बात करते हैं आज के Kanya Rashifal की, और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि वालों, आज के दिन वैसे तो काफी व्यस्त रहने वाले हैं। आज आप काम पे अपने अपने फोकस बनाए रखेंगे, चाहे ऑफिस का माहौल हो या आप बिजनेस व्यापार करते हैं, आप चाहे घर पर कोई जिम्मेदारी मिली हुई है, हर जगह आप काफी व्यस्त रहने वाले हैं। लोगों के प्रति सहयोग की भावना की वजह से आपको समाज में मान सम्मान भी मिलेगा। लोगों की मदद करते भी आप दिख रहे हैं। सामाजिक कार्यों में भाग लेते दिख रहे हैं, चाहे वो धार्मिक कार्यक्रम हो या किसी के घर में कोई कार्यक्रम वगैरह हो या मेल मिलाप हो, यानी आज आप सामाजिक क्षेत्र में ज्यादा अपनी पहुंच बनाए हुए हैं। आध्यात्मिक चीजों से जुड़े रहेंगे आज के दिन और आपकी रुचि भी बढ़ रही है। धार्मिक कार्यक्रमों में रुचि बढ़ती है, पूजा भक्ति में आपकी रुचि बढ़ रही है। और अगर वसीयत संबंधी कोई पुराना मामला है तो कन्या राशि वालों आज के दिन हल होता हुआ नजर आएगा। आज के दिन व्यक्तिगत काम आपका अब तक जो नहीं हुआ उसका उसको पूरा करने की कोशिश करिएगा, क्योंकि थोड़ी बहुत देखिए यहाँ पर परेशानियां भी आप महसूस कर सकते हैं। थोड़ा आपको क्रोध बढ़ सकता है और अपने स्वास्थ्य का तो विशेष ध्यान रखिएगा। स्वास्थ्य संबंधी बेवजह क्रोध करने से थोड़ा सा मानसिक टेंशन या मानसिक प्रेशर भी बढ़ सकता है। हालांकि आज आपको बिजनेस व्यापार में सफलता मिलेगी। यहाँ पर अगर आप कारोबारी हैं तो अच्छा है, धन के मामलों में धन लाभ के प्रबल योग बन रहे हैं। रुका हुआ फंसा हुआ धन तो आएगा, लेकिन आप किसी को भी आज कर्ज उधारी पैसा ना दें। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं तो आज के दिन बल्कि ना करें, और अगर आपने पहले से निवेश किया हुआ है शेयर मार्केट वगैरह में तो आपको लाभ जरूर मिलेगा। और यहाँ पर अगर बात करें तो देखिए, वैसे घर के मामलों में लोग अपने घर के लोगों से थोड़ी बहुत परेशानियां आज आप महसूस कर सकते हैं। परिवार में आज के दिन कोई पुरानी डील आपकी पूरी हो सकती है। बिजनेस व्यापार में अगर कोई डील आपकी काफ़ी दिनों से रुकी हुई थी या पहले से आपने कर रखी थी लेकिन फाइनल नहीं हुई थी, तो आज के दिन कन्या राशि वालों वो डील आपकी फाइनल हो सकती है।
कोई पुराने कागजात जो रुके हुए थे वो आगे बढ़ सकते हैं। आपको प्रयास जरूर करना चाहिए। आपका जो ऑफिस का माहौल है, आपके जहाँ व्यापार करते हैं वहाँ हर जगह यानी थोड़ा बहुत तनाव दिख रहा है। और यहाँ पर जो बिजनेसमैन है, व्यापारी हैं, उनके लिए इस समय आपकी धन में, आपके आय में, आपके धन में वृद्धि तो हो रही है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर देख रेख और हर चीज को सावधानी से करते रहना है। प्लानिंग करेंगे तो सोच विचार कर करेंगे। अब अगर स्वास्थ्य की बात की जाए तो कन्या राशि वालों आज के दिन अपने खान पीन के रुचि यानी आपकी बदलती हुई नजर आ रही है। बदलते वक्त के साथ कुछ आपको बदलाव भी लाना चाहिए। जीवन में तो ये बहुत ही अच्छा है जब आप कुछ कोई चीज बदलाव ला रहे हैं। अगर आप जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, तो यहाँ पर तबादला हो सकता है, ट्रांसफर हो सकता है। उसके लिए आपको तैयार रहना होगा पहले से ही, क्योंकि स्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं। और पति पत्नी के बीच जो संबंध रहेंगे वो बेहद अच्छे रहेंगे, मधुर रहेंगे। एक दूसरे से बातें शेयर कर रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं, एक दूसरे का मान सम्मान कर रहे हैं। अगर आप किसी दूसरे के अगर टच में हैं, किसी दूसरे के संपर्क में हैं, तो यहाँ पर विवाद बढ़ सकता है। तो आपको विवादों को नहीं बढ़ाना है, बल्कि अपने फैमिली को देखना है। दूसरी तरफ आप अपने स्वास्थ्य का तो विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर स्वास्थ्य के मामले में यानी जो चीजें हैं आपके निगेटिव आ रही है, जैसे सर्दी, जुकाम, बुखार वगैरह आपको परेशान कर सकती है। कन्या राशि वालों आज के दिन बेवजह खर्चों से भी बचिएगा। आज आप वाहन चलाते हैं तो आपको वाहन चलाते समय सावधानी बरतनी है। वैसे आज आप हो सकता है अपने रिलेशनशिप में भी जा सकते हैं, या कोई नया मेहमान या कोई नया मित्र आज आपके घर आ सकता है जो काफी खुशियों से भरा रहेगा। यानी आज आपके व्यवसाय की बात की जाए और तो कोई आपका पुराना मित्र आपको सहयोग कर सकता है, या किसी पुराने मित्र के सहयोग से आप कोई कार्य नया खड़ा कर सकते हैं या प्लानिंग कर सकते हैं। यहाँ पर जो शत्रु विरोधी रहेंगे वो आपके कामों में अड़चन पैदा करेंगे, बेवजह यानी कि व्यवधान पैदा करेंगे, तो आपको सावधान रहने की आवश्यकता है आज के दिन। यहाँ पर परिवार में बेवजह कला ना होने दें। अपने फैमिली में, अपने पारिवारिक जीवन में बेहतरीन होने के लिए हर तरह से आपको अपनी जिम्मेदारियों का ख्याल रखना है। लेकिन जो स्टूडेंट हैं उनको अपनी सफलता पाने के लिए, यानी कि सफलता पाना है तो आज आपको मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा। कन्या राशि वालों, आज आप जितना मेहनत करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। किसी से बात करते समय आज के दिन कन्या राशि वालों अपनी वाणी पर कंट्रोल बनाए रखें, नहीं तो चीजें हाथों से निकल सकती है, चाहे वो व्यावसायिक क्षेत्र में हो या आपके ऑफिशियली क्षेत्र में हो। अगर आप जॉब करते हैं, हर क्षेत्र में आज आपको अपनी वाणी पर संयम बरतना है। सोच विचार कर कोई निर्णय लें, पॉजिटिव सोच के साथ आगे आपको बढ़ना है। हालांकि आज आपको अज्ञात भय यानी सता सकता है, थोड़ा थोड़ा कहीं डर सकते हैं, ऐसे लगेगा जैसे कोई डरा रहा है। और आज आपको कन्या राशि वालों यानी कि मानसिक प्रेशर, सोच विचार यानी कि कुछ गलत, तो आपको पॉजिटिव सोच सोचना है और आगे बढ़ना है।
वैवाहिक जीवन आपका मिला जुला रहेगा, साथी का साथ मिल रहा है। लव पार्टनर की बात की जाए तो लव पार्टनर के सहयोग से कोई बड़ा काम कर सकते हैं, चाहे धन के मामले में हो या कोई आपका पुराना काम रुका हुआ हो उसकी वजह से, यानी सपोर्ट कर रहे हैं। जो अविवाहित हैं उनके लिए यानी कि रिश्ते आने से उनके मन में खुशियां हैं, लेकिन बेवजह वो सोच और मानसिक प्रेशर में डूबे रहते हैं, इसलिए उनको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। वैसे घर में आज आपके मांगलिक कार्यक्रम होते हुए भी नजर आ रहे हैं, इसलिए खुशियों का माहौल है। कन्या राशि वालों, आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर सफेद और आपका भाग्य साथ निभा रहा है 85%। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।